दोस्तों आज का ये वीडियो उन एस्टेट बैंक के ग्राहकों के लिए है जिन्होंने एस्टेट बैंक आफ इंडिया में हभी हाल फिलहाल में ओफलान या फिर ओनलाइन अकाउंट ओपन किया है और उनको जो है अभी तक डेबिट कार्ड रिसीव नहीं हुआ है अब ऐसे म पर आपको बता दे कि आधार कार्ड से भी आप काफी असानी से अब यूपिय रेजिस्टेशन कर सकते हैं स्टेट बैंक में आने वाली है फीचर बाकी के कुछ बैंक में आ चुके हैं तो चलिए देख लेते हैं कि कम से कम मुबाल बैंकिंग की जो सर्विस होती है मिसकॉल अलर्ट वाली की मिसकॉल करिए और आपको जो है बैलेंस की जानकारी मिल जाती है पिछले पांच ट्रैंजिक्शन की जानकारी आपके फोन पर मिल जाती है तो यह सर्विस आप घर बैठे हैं काफी असानी से एक्टिवेट कर सकते हैं अगर मोबाल नमबर आपने सान्ट आपके खुलते भी नहीं है तो यहाँ पर आपको जो है इसविए आई के बैलेंस इंक्वाइरी बाले पर जब आप कॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखा है जाएगी कि आपका जो नंबर है वो रेजिस्टर नहीं है इस फैसिलिटी के लिए तो पहले आपको होता है तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे हम phone banking या फिर miss call alert को चालू करते हैं अपने state bank of india में तो phone banking के लिए आपको registration करने के दो तरीके हैं आपको यहां पर देख सकते हैं कि 917208933148 पर SMS करना होता है REG लिखिए capital में एक space दीजिए और उसके बाद account number देकर आपको send कर देना है तो REG account number और इस number पर अगर आप send करते हैं तो आपका जो है register हो जाता है और फिर miss call लगाएंगे आप और आपका balance आजाएगी आप जो है five last के transactions भी जान पाएंगे और दूसरा तरीका है SVI quick application डाउनलोड करके तो चलिए दोनों तरीके से हम करके देख लेते हैं तो पहले हम normal तरीका इस्तमाल करते हैं यानि कि हमें REG लिखे के mobile number यहाँ पर यह जो दिया गया है इस पर हम send करने का प्रियास करते हैं तो यहाँ पर हमने अपना जो है REZ type किया और अपना यहाँ पर account number दे दिया है और चलिए send करते हैं तो यहाँ पर जो है आप देख सकते है message send नहीं हो रही है BSNL में क्या इसु चला यह तो मुझे नहीं मालूम balance तो भरपूर है चलिए एक बार फिर से retry करते हैं और यहाँ पर retry, retry करने के बाब जूर भी message नहीं जा रही है कोई नों कोई issue तो जरूर है दोस्तों लेकिन चलिए हम यहाँ पर आपको इसी तरह से message send करना है आपका तो काम हो जाएगा हम wait करते हैं कब तक message जाती है चलिए अब दूसरा तरीका यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक message जो है send हो चुका है और यहाँ पर थोड़ा सा wait करिए यहाँ पर message भी मुझे मिल चुका है कि हमारा जो number है वो register हो चुका है तो अब जो है हम miss call करके देख लेते हैं तो चलिए देख लेते हैं कि miss call करके अब जो है हमारा balance हो होता है कि नहीं तो यहाँ पर आप देख सकते है balance जो है अब message आ चुका है miss call करने के बाद की balance हमारा कितना है तो इस तरीके से आप तो activate कर ही पाओगे और दूसरा तरीका है SBI quick application डाउनलोड करिए और उसके steps को follow करिए कुछ इस type से आपको interface देखने को मिलेगी और one time registration करना होता है आपको बार बार नहीं करना होता है एक बार registration कर लीजिए उसके बाद number और ये directly वहाँ पर message type कर देगा बस आपको send कर देना है तो ये काफी सरल तरीका भी है तो इस तरीके से भी आप mobile banking के लिए registration कर सकते हैं SBI में बाकी दोनों में से किसी भी method को follow करिए और जब तक card नहीं आती है आप balance check कर सकते हैं इस तरीके से ये नए users के लिए वीडियो थ दीजे इजाज़त थेंक